तो ये तो जो मैंने बातें की कि एक आदर्श नागरिक में क्या गुण होने चाहिए, उस पर कुछ तेरह चौदह बिंदुओं पर बात हुई। चाहिए, इसका अर्थ ये हुआ कि कई लोगों में नहीं है। आखिर क्यों नहीं है? ऐसी क्या दिक्कतें हैं जिसके कारण एक नागरिक आदर्श नागरिक नहीं बन पाता? और इनमें से जो गुण जो बताए गए, इन गुणों के पालन परिपालन में क्या कारण है कि वह एक अच्छे नागरिक जैसा व्यवहार नहीं करता? अर्थात अब हम बात करेंगे अच्छे नागरिक बनने में आने वाली बाधाएँ। उसके अच्छे नागरिक बनने में, आदर्श नागरिक बनने में राह के रोड़े क्या हैं? ऐसी क्या दिक्कतें हैं कि वो कर्तव्य परायणता नहीं दिखा पाता, देशभक्ति कई बार नहीं कर पाता, देशभक्ति की भावना नहीं आ पाती, और भी बहुत से स्वस्थ नहीं रह पाता। अब स्वस्थ नहीं रहता, स्वस्थ तो हर कोई रहना चाहता है। एक अच्छा नागरिक स्वस्थ नागरिक होता है, हर कोई रहना चाहता है। एक अच्छा नागरिक शिक्षित नागरिक होता है, हर कोई चाहता है। पर क्या दिक्कतें हैं? थोड़ा हम उन दिक्कतों की ओर जाएँ, थोड़ा उन बाधाओं को समझने की कोशिश करें कि what are the hindrances in the way of ideal citizenship. Hindrances अर्थात बाधाएँ। What are the hindrances in the way of ideal citizenship? Ideal means आदर्श। तो बाधाओं की बात करते हैं तो आदर्श नागरिक, आदर्श नागरिकता के मार्ग में, के रास्ते में सबसे बड़ी बाधा जो है वह है आर्थिक विषमता। और विषमता ही क्या, आर्थिक समस्या। आर्थिक समस्या, आर्थिक विषमता सबसे बड़ी बाधा है। और आर्थिक का अर्थ होता है अर्थ से, यानी धन से। यदि हम लोग संपन्न रहें तो ऐसा विश्वास है कि हम में से अधिकतर लोग इन आदर्श नागरिकों के गुणों को समायोजित कर लेंगे। ये धन की कमी है, निर्धनता है, दरिद्रता है, या एक, एक तरीके से ज़्यादा अपेक्षा है ज़िंदगी में ज़्यादा और कमाने की, जो लोगों के आदर्श नागरिक बनने के राह में बाधा बनी हुई है। कैसे?
मेरे पास मैं निर्धन हूँ तो मैं चोरी करूँगा, मैं निर्धन हूँ तो मैं अन्य बुराइयों में भाग लूँगा, मैं निर्धन हूँ तो शायद मैं किसी देश के लिए जासूसी भी कर लूँ, मैं निर्धन हूँ तो मैं अन्य वो सारे गलत काम करूँगा जो देश के हित में नहीं है। तो सबसे बड़ी बाधा आर्थिक विपन्नता, आर्थिक विषमता। गरीब आदमी जो है वो तो अपने दैनिक जीवन की आवश्यकताओं को ही जुटाने में व्यस्त रहता है। वो तो इसी उसमें बिजी रहता है कि दो जून की रोटी उसको और उसके परिवार को मिल जाए, और उसके लिए स्ट्रगल करता है। आज भी ऐसा, ऐसे परिवारों की संख्या करोड़ों में है जो दो जून रोटी के लिए संघर्ष कर रहे हैं, कठोर परिश्रम कर रहे हैं। और ऐसे में यदि से कहीं से सरलता से पैसा मिलने की गुंजाइश दिखती है तो वो गलत काम करने में नहीं हिचकता, जो कि एक आदर्श नागरिक ना होने का गुण है। चाहे वो चोरी चपाटी हो, चाहे बैंकों में एटीएम में चोरी और अन्य गलत कार्य हों, ये गलत कार्य आर्थिक तंगी के कारण होते हैं। तो आर्थिक विषमता बहुत बड़ी है। समाज और देश के प्रति उपयोगी कार्य करने की आशा तो दूर, वो तो इसी बात से उलझा हुआ है कि मैं कैसे रात का भोजन जुटाऊं, अपने परिवार के दवा दारू का इलाज, दवा दारू कैसे जुगाड़ करूं, कैसे दवाइयों की व्यवस्था करूं, कैसे दो जोड़ी कपड़ों की व्यवस्था करूं, रोटी कपड़ा और मकान। ये समस्या बहुत से लोगों को खाई जाती है और विवश करती है ऐसे कार्य करने के लिए जो आदर्श नागरिक बनने में बाधक हैं, उसे आदर्श नागरिक बनने से वंचित करते हैं। तो और इसमें विस्तार से न जाते हुए आप इतना समझ लें कि आदर्श नागरिक बनने में सबसे बड़ी बाधा है आर्थिक विपन्नता। आप उन देशों को देख लीजिए जो आर्थिक रूप से संपन्न हैं, जहां अधिकतर लोग गरीबी रेखा से ऊपर रहते हैं, जहां लोग शिक्षित हैं। ये आर्थिक रूप से संपन्न देशों के लोगों में इस तरह के अपराध कम हैं। तो पहला कारण तो ये। दूसरा कारण, जो दूसरा बाधा, दूसरी बाधा भारत के मामले में बड़ी मायने रखती है और वो है जातीयता की भावना। जातीयता के परिणाम ये हुआ है कि जातीयता की भावना ने हमारी सोच को बहुत संकुचित दायरे में कर दिया है। हम राष्ट्र और देश की सोच से तो कोसों दूर हो जाते हैं, हम अपने जाति की सोचते हैं।
संकीर्ण विचारधारा के हो जाते हैं। और ये बहुत बड़ी समस्या बनी हुई है आज भी। यद्यपि जाति प्रथा के दुष्प्रभाव को हटाने के लिए बहुत से कार्य किए गए हैं, सामाजिक कार्य, कानूनी कार्य, संवैधानिक प्रावधान, लेकिन उसके बावजूद जाति प्रथा की पकड़ गाँव में विशेषकर इतनी गहरी बैठी हुई है कि वहाँ के लोग जो नागरिक हैं, भारत के निवासी हैं, नागरिक हैं, वे लोग अपनी जाति के बाहर नहीं सोच पा रहे हैं। यदि वो किसी नेता का चयन करते हैं तो जाति की बात करते हैं, विवाह संबंधों की बात करते हैं तो जाति की बात करते हैं, परिवार वालों को शिक्षा देना है तो अपनी जाति के हाँ, जो लोग हैं जिन्होंने स्कूल कॉलेज खोले हैं वहाँ पढ़ाएँगे, भले ही वहाँ का शिक्षा का स्तर कैसा हो। तो हर चीज़ में जाति, जाति बहुत बड़ी बाधा है। जाति हित को राष्ट्रीय हित से ऊपर रख देते हैं, उससे ज़्यादा महत्व दे देते हैं। तो ऐसे में जातिवाद की जड़ ज़्यादा गहरी बैठी हुई है और ये बहुत बड़ी बाधा है। इसी के कारण सामाजिक भेदभाव हो रहा है, इसी के कारण अस्पृश्यता जैसी बात आई है, अछूत जैसे विचार आए हैं और दलित, निम्न वर्ग आदि जैसी भावनाएँ इस जातिवाद की पैठ है। तो भारत के परिप्रेक्ष्य में आर्थिक विषमता तो एक समस्या है ही, दूसरी बहुत बड़ी समस्या है जातिवाद। संभव है कि यदि हम आर्थिक रूप से संपन्न होएँ तो शायद जातिवाद की पकड़ भी थोड़ी कमज़ोर होए। अभी लोग अपनी जाति के लोगों को इसलिए पकड़े रहते हैं इस उम्मीद में कि जाति के व्यक्ति शायद हमारा उद्धार करें, ऐसा गरीब तबके के लोगों की सोच रहती है। तो जातीयता बहुत बड़ी बाधा है। तीसरी बाधा है स्वार्थपरता। आदमी स्वार्थ हो चला है और ये स्वार्थ भी इसका काफ़ी संबंध आर्थिक विपन्नता से है। यदि हम संपन्न रहें तो संभावना है कि हम कम स्वार्थी होंगे। स्वार्थी का अर्थ क्या होता है? अपनी अपने फायदे की सोचकर कुछ कदम उठाना, अपने फायदे की, स्व को पहला स्थान, पर को दूसरा स्थान, ये स्वार्थपरता है।
एक आदर्श नागरिक जो है वो स्वच्छ माहौल में ही जन्म ले सकता है, वो पारदर्शी हो सकता है, सुव्यवस्थित शासन में ही एक आदर्श नागरिक बन सकता। यदि शासन सुव्यवस्थित नहीं है, वहाँ पर स्वार्थपरता का बोलबाला है, यदि शासन पारदर्शी नहीं है, ट्रांसपेरेंट नहीं है, वहाँ पर स्वार्थपरता का बोलबाला है, सब अपने अपना उल्लू सीधा करने के लिए वहाँ बैठे हुए हैं शासन में, तो निश्चित रूप से वे लोग आदर्श नागरिक नहीं हैं। और क्यों ऐसा हो रहा है? क्योंकि सब कोई धन की दौड़ में है, धन अर्जित करने की दौड़ में है। तो ये स्वार्थ, स्वार्थपरता बहुत बड़ी बात है। स्वार्थी और भ्रष्ट शासन के नियंत्रण में आदर्श नागरिक कभी पनप नहीं सकता। जो लोग आदर्श नागरिक होने की तमन्ना भी रखते हैं तो उनके रास्ते में आने वाले भ्रष्टाचार, दिनों दिन का भ्रष्टाचार, दिनों दिन की ये जातीयता की समस्या, दिनों दिन की लूटपाट, ये उनको खाए बैठी रहती है। कई बार आदर्श रहने की मंशा रखने वाले लोग भी विवश हो जाते हैं कि वो भी भ्रष्टाचार का रास्ता अपनाएं, क्योंकि उनको लगता है कि बिना भ्रष्ट कदम उठाए उनके कार्य नहीं हो रहे हैं। शासन में भ्रष्टाचार का जो बोलबाला इतना है, वो विवश कर देता है व्यक्तियों को अपने आदर्श विचारों से हटकर भ्रष्ट मार्ग अपनाने का। एक यदि किसी को मकान बनाना है तो मकान बनाने के लिए जो दुनिया भर की जो आ, आ, विधि है, प्रोसीजर है, उस प्रोसीजर के लिए आपको कई कार्यालयों के चक्कर काटने होते हैं और मकान संबंधी फाइल को बढ़ाने के लिए आपको कई बार संबंधित अधिकारी, कर्मचारी, बाबू लोगों को पैसा देना होता है। ये भ्रष्टाचार यदि इस कदर है तो आदर्श नागरिक होने की मंशा रखने वाला व्यक्ति भी भ्रष्ट हो जाता है, विवश हो जाता है। तो इसलिए स्वार्थपरता, स्वार्थी और भ्रष्ट शासन, ये एक बहुत बड़ी बाधा है आदर्श नागरिक के मार्ग में। भारत के परिप्रेक्ष्य में निर्धनता बहुत बड़ी बाधा है, जातीयता जहाँ की एक बहुत बड़ी समस्या है, भ्रष्टाचार तो हर कदम पर है, और उसके बाद सांप्रदायिकता। सांप्रदायिकता का अर्थ क्या होता है? सांप्रदायिकता का अर्थ धर्म के नाम पर बंटवारा।
धर्म के नाम पर एक दूसरे से झगड़ा, परिणाम क्या होता है? जाति के नाम पर जैसे कटुता उत्पन्न होती है, ऐसे धर्म के नाम पर भी समाज में जो कटुता उत्पन्न होती है वह बहुत खतरनाक है और आदर्श नागरिक के मार्ग में बहुत बड़ी दिक्कत है। आदर्श नागरिक बनने में बहुत बड़ी समस्या है। सांप्रदायिकता की भावना बहुत कटुता पैदा करती है। धर्म के नाम पर हम सोचते हैं, धर्म के बाहर नहीं जाते। एक बहुत प्रसिद्ध वक्तव्य यहाँ पे हम देना चाहेंगे, किसी का प्रसिद्ध उद्धरण कोटेशन है, bring religion into politics and not politics into religion. राजनीति में धर्म लाएं, धर्म में राजनीति नहीं। धर्म का क्या अर्थ है? धर्म का अर्थ है कर्तव्य। हम जो भी धर्म का पालन करते हैं उसके पालन का मतलब यह है कि हम उस धर्म में जो कर्तव्य दिए हुए हैं उनका पालन करते हैं। तो धर्म का बहुत निकट का रिश्ता है कर्तव्यों से। लेकिन हम यहाँ पे धर्म का अर्थ कुछ और समझ बैठे हैं। केवल ईश्वर और उसके संबंधित चीज़ों को धर्म मान लिए। धर्म माने कर्तव्य भी होता है। ये मेरा धर्म है कि मैं देश की रक्षा करूं, कहते हैं ना, ये मेरा धर्म है यानी ये मेरा कर्तव्य है। ये मेरा धर्म है कि मैं माँ बाप की सेवा करूं। यहाँ पे धर्म का क्या अर्थ है? रिलीजन नहीं, यहाँ पे धर्म का अर्थ है ड्यूटी। सो धर्म bring religion into politics, wrong. Bring politics into religion, wrong. यहाँ पर ब्रिंग रिलीजन इनटू पॉलिटिक्स का अर्थ होगा रिलीजन मतलब ड्यूटी, धर्म लाओ, ड्यूटी लाओ, कर्तव्य लाओ। राजनीति में धर्म को लाओ, यानी सांप्रदायिकता वाला धर्म नहीं, ड्यूटीज को लाओ। लेकिन दुर्भाग्य से हो क्या रहा है और होता क्या है? We bring politics into religion. हम धर्म में यानी रिलीजन वाले धर्म में हम क्या ले आ रहे हैं? राजनीति ला रहे हैं, और यही सांप्रदायिकता को बढ़ावा दे रही है, सामाजिक मनमुटाव पैदा कर रही है, सामाजिक तनाव पैदा कर रही है, समाज की शांति को नष्ट कर रही है। तो सांप्रदायिकता की भावना में बहकर लोग जो हैं वे राष्ट्रहित को भूल जाते हैं, उसकी उपेक्षा करने लगते हैं। ऐसी स्थिति में आदर्श नागरिक, नागरिकता की प्राप्ति असंभव है।
तो होप ये उम्मीद है कि ये पॉइंट बड़ा स्पष्ट हो गया होगा कि सांप्रदायिकता कितनी घातक साबित हो रही है। सांप्रदायिकता हमें राष्ट्रहित को दूर, राष्ट्रहित से दूर कर देती है। पांचवा जो कारण है हमारे आदर्श नागरिकता के मार्ग में, वो है सार्वजनिक जीवन के प्रति उदासीनता। सार्वजनिक जीवन के प्रति उदासीनता। सांप्रदायिकता के बाद सार्वजनिक जीवन। सार्वजनिक जीवन का अर्थ क्या है? पब्लिक लाइफ। अब पब्लिक लाइफ का अर्थ क्या है? पब्लिक की लाइफ नहीं, जनता की लाइफ नहीं, जनता का जीवन नहीं। सार्वजनिक जीवन मतलब ऐसे कार्य जिसमें हम जनता से जुड़ते हैं। जितने भी राजनेता हैं, पॉलिटिक्स में जो हैं, उनका मुख्य कार्य क्या होता है? जनता की सेवा। ब्यूरोक्रेट्स का मुख्य कार्य क्या होता है? जो आ, जो शासक वर्ग होता है, अधिकारी वर्ग, जनता की सेवा। इसमें जो राजनीतिक क्षेत्र में जो लोग आते हैं, ये कौन आ रहे हैं? बड़ा दुख की बात है कि आज वर्तमान भारत में राजनीतिक क्षेत्र में सबसे ज़्यादा अकर्मण्य, सबसे ज़्यादा अशिक्षित और ऐसे लोग आ रहे हैं जो कहीं और नौकरी नहीं कर पाए। राजनीति उन लोगों का अड्डा बन गया है, उन लोगों का अखाड़ा बन गया है जो कहीं पर भी अपने को ठीक से समाहित नहीं कर पाए। तो politics is the last refuge of scoundrel, एक कोटेशन है। राजनीति जो है बदमाशों का आखिरी शरण होता है और कहना नहीं होगा कि ये बात काफ़ी कुछ सच निकल रही है। और परिणाम क्या हुआ है कि राजनीतिक जीवन में इन बेकार लोगों के आने से जो अच्छे लोग हैं वो लोग इसके प्रति उदासीन हो गए हैं, पॉलिटिक्स के प्रति उदासीन हो गए, इनडिफरेंट हो गए हैं। उदासीन होना यानी इनडिफरेंट होना, अनदेखी करना। राजनीति में अब वाकया नहीं रखना चाहते, वो अपनी जीविका में ही व्यस्त हैं। राजनीति में वो किसी तरह से पढ़ना नहीं चाहते, क्योंकि उन्हें मालूम है राजनीति में पढ़ना मतलब अशिक्षित बदमाश लोगों के साथ संपर्क में आना। दूसरा कारण और है राजनीति के प्रति उदासीनता का।
और वो है कि राजनीति बड़ी महँगी हो चली है। यदि हमें कोई भी पद के लिए चुनाव में खड़ा होना है तो मुझे करोड़ों रुपए खर्च करने पड़ते हैं। चाहे वो ग्राम पंचायत के चुनाव ही क्यों ना हो, या नगर निगम का क्यों ना हो, नगर पालिका क्यों ना हो। आप देखते हैं चारों तरफ़ हर नेता के कितने बड़े बड़े होर्डिंग लगे होते हैं, विज्ञापन लगे होते हैं। पेपरों में पूरा विज्ञापन भरा रहता है और उसके पीछे उद्देश्य होता है अपना प्रचार करना। उस प्रचार के लिए जो खर्च करना पड़ता है, ये हर एक के बस की बात नहीं है। अपने विचारों से जितना समझौता करना पड़ता है नेता बनने पर, वो हर एक के बस की बात नहीं है। स्थितियों से समझौता करना बहुत बड़ी समस्या होती है। परिणाम क्या है? निष्कर्ष ये है कि सार्वजनिक जीवन यानी राजनीतिक जीवन के प्रति लोगों की उदासीनता हो गई है और ये उदासीनता बहुत खतरनाक है। इस उदासीनता का परिणाम ये है कि वर्तमान में जो चुनाव होते हैं, आम चुनाव आदि, इस चुनाव में हर सौ में मात्र साठ लोग वोट देने जाते हैं, चालीस लोग नहीं जाते लगभग औसतन। हर सौ में चालीस लोग चुनाव में मतदान करने नहीं जाते, यानी वो देश के देश के शासन चलाने वालों के चयन में वो हिस्सा ही नहीं लेते, क्योंकि वो उदासीन है। उनका कहना है कि किसी को भी चुनो, सभी नेता एक ही थैले के चट्टे बट्टे। उनकी सोच है कि कोई भी चुना जाए वह उतना ही करप्ट है, उतना ही गलत है, उतना ही गैर सामाजिक आदमी है जितना दूसरा है। ये उदासीनता बड़ी खतरनाक है। कल्पना करिए कि एक समय ऐसा आएगा कि मतदान में न जाने वालों का प्रतिशत 60 प्रतिशत हो जाएगा और मतदान में जाने वालों का मात्र 40 प्रतिशत। तो यानी 40 लोग तय करेंगे, 100 में 40 लोग कि हमारा नेता कौन बने, और 60 लोग उस प्रक्रिया से अपने को बाहर रखते हैं। तो क्या वास्तव में ये जनता का नेता कहलाएगा जो मात्र 40 लोगों के बीच मतदान से चुना गया हो? नहीं। तो ये एक खतरनाक स्थिति है। इससे बचने के लिए ज़रूरी है कि एक आदर्श नागरिक हम बने और मतदान की प्रक्रिया में सक्रिय रूप से भाग लें। राजनीतिक उदासीनता देश के लिए, हमारे अपने लिए खतरनाक हो सकती है। तो इसलिए यहाँ इस माध्यम से ये हम अपील भी करेंगे आप सबसे कि यदि आप 18 वर्ष के वयस्क होते हैं जैसे ही, तो मतदान की प्रक्रिया में अवश्य भाग लें, अपने मत को बहुमूल्य मानते हुए, और सार्वजनिक जीवन से उदासीनता ना रखें।
यदि अधिकांश नागरिक देश की समस्याओं और सार्वजनिक जीवन के प्रति उदासीन हो जाएँ अधिकांश लोग, तो क्या होगा? आदर्श विकास की संभावना खत्म हो जाएगी, भ्रष्टाचार और बढ़ जाएगा और वो भ्रष्टाचार हमारे लिए ही समस्या बनेगा। अपराध बढ़ जाएँगे क्योंकि अपराधी लोगों का बोलबाला रहेगा शासन में, तो हमारे लिए समस्या बढ़ेगी। तो इसलिए उदासीनता खतरनाक है, हमें राजनीति में एक्टिव होना पड़ेगा। दूसरी बाधा जो है वह है अशिक्षा। यह भी भारत के परिप्रेक्ष्य में बहुत बड़ी समस्या है। अशिक्षित और अज्ञानी व्यक्ति क्या चुनेगा? वो गलत और सही में कैसे अंतर निकाल पाएगा? आदर्श क्या है और अनादर्श क्या है वो कैसे जानेगा? उसके लिए तो आदर्श वही है जिसमें उसको दो जून रोटी का, जिसमें उसकी जीवनचर्या का, जिसमें उसके परिवार के न्यूनतम लालन पालन का प्रावधान हो जाए, वही आदर्श है। उसका आदर्श तो वो लोग हैं, वो चोर, लुटेरे, बदमाश लोग, जो लोग इन गलत कार्यों के बल पर आगे बढ़ चले हैं। तो जो गरीब आदमी हैं वो भी इन्हीं की ओर मुखातिर होते हैं, इन्हीं की ओर देखते हैं और इन्हीं के विचारों का परिपालन करते हैं, इन्हीं की परिपाटी में चलने लगते हैं। तो इसलिए बहुत ज़रूरी है कि शिक्षा का प्रचार हो। दुर्भाग्य से चूँकि हम बात कर रहे हैं कि आदर्श नागरिक के मार्ग में क्या बाधाएँ हैं, अशिक्षा एक बहुत बड़ी बाधा है। एक अशिक्षित व्यक्ति जान नहीं पाता कि उसके अधिकार क्या हैं। अधिकारों का उपयोग बहुत महत्वपूर्ण है और यदि अधिकारों से वंचित किया जा रहा है तो उसके प्रति आवाज उठाना एक आदर्श नागरिक का कर्तव्य है। उसी प्रकार एक अशिक्षित व्यक्ति जान नहीं पाता कि उसके कर्तव्य क्या हैं और कर्तव्यों की जानकारी ना होने के कारण वो बहुत बार गलत अपराध करते बैठता है, गलत मार्ग पे चला जाता है। वो भूल जाता है कि देश के प्रति उसका कुछ कर्तव्य है, समाज के प्रति, सरकार के प्रति उसका कुछ कर्तव्य है। वो केवल अपनी ही सोचता है क्योंकि वो अशिक्षित है। जो सार्वजनिक समस्याएँ हैं उसमें वो भाग नहीं लेता, उससे उसे कोई मायने नहीं है। सार्वजनिक समस्याएँ भी सभी की समस्याएँ होती हैं। यदि सड़कें खराब हैं किसी शहर की तो वह समस्या शासन की नहीं है, उसे समझना होगा कि वह समस्या उसकी भी है और इसलिए उसको जागरूक होना होगा, आवाज़ उठानी होगी कि सड़कों की व्यवस्था सुचारू रूप से की जाए। पर ऐसा नहीं होता क्योंकि वो अशिक्षित है, वो जागरूक नहीं होता, जागरूक करने की बात ही दूर।
और इस सब का परिणाम क्या है कि उसका अशिक्षित होने के कारण वो उसका जो खुद का व्यक्तित्व है, उसका विकास नहीं हो पाता। व्यक्तित्व का विकास नहीं होना मतलब राष्ट्र के विकास में कोई योगदान न दे पाना। और राष्ट्र का विकास वहाँ के नागरिक ही करते हैं। राष्ट्र का पतन वहाँ के नागरिक ही करते हैं। राष्ट्र स्वयं में कोई ऐसी चीज़ नहीं है जो किसी चीज़ के लिए जिम्मेदार मान ली जाए। राष्ट्र के नागरिक देश का विकास तब करते हैं जब स्वयं के व्यक्तित्व का विकास करें। तो इसलिए शिक्षा और ज्ञान के अभाव में आदर्श नागरिक की कल्पना करना बेमानी है। हमें शिक्षित होना होगा। भारत में अशिक्षा जो बहुत गहरी बैठी हुई है, वो यहाँ के नागरिकों को आदर्श बनाने में बड़ी बाधक हो गई है। अगला बिंदु जो है प्रांतीयता की भावना। प्रांतीयता की भावना का अर्थ क्या है? जो आदर्श नागरिक बनने में बाधक है। प्रांतीयता का अर्थ ये नहीं कि मैं प्रांत की बात करता हूँ, छत्तीसगढ़ हूँ तो छत्तीसगढ़िया, पंजाबी हूँ तो केवल पंजाब ही सर्वश्रेष्ठ, गुजराती हूँ तो गुजराती सर्वश्रेष्ठ। प्रांतीयता का अर्थ होता है क्षेत्रीयता की भावना, अपने क्षेत्र को सर्वश्रेष्ठ रखना, मानना, अपने को ही सर्वश्रेष्ठ मानना। ये बड़ी संकुचित प्रवृत्ति है। प्रांतीयता से उठकर हमें राष्ट्रीयता की सोच लानी होगी, राष्ट्रीयता से बढ़कर हमें विश्व वैश्विक सोच लानी होगी। तो वैश्विक सोच जो आज की सोच है, जो आज की मांग है, वो वैश्विक सोच तो कोसों दूर, हम राष्ट्रीय सोच से भी बहुत पीछे हैं और मात्र क्षेत्रीयता की बात करते हैं। हमारा दायरा बड़ा संकुचित है, हमारी सोच बड़ी संकुचित है। परिणाम क्या होता है? ये संकुचित सोच से अलगाववादी प्रवृत्ति आती है, सेपरेशन, अलगाववादी। हम सबसे अच्छे, हमारा पड़ोसी बुरा, हमारा एरिया सबसे अच्छा, हम लोग सर्वगुण संपन्न हैं, हम लोग सर्वश्रेष्ठ हैं। ये हम लोग में जो अहम है वह अलगाववादी तत्वों को बढ़ाता है और एक राष्ट्र के लिए अलगाववादी तत्वों का पनपना नुकसानदेह है। इसलिए एक आदर्श नागरिक को अपनी इस प्रांतीयता सोच से, प्रांतीय सोच से, क्षेत्रीय सोच से बाहर आना पड़ेगा, उसके दायरे से निकलना पड़ेगा।
उसे मात्र अपने राज्य के वर्चस्व की बात छोड़नी होगी। उत्तर प्रदेश वाला सदैव प्रयास करेगा कि मैं, मेरा उत्तर प्रदेश ही पूरे देश में हावी हो। मध्य प्रदेश का व्यक्ति सदैव ये प्रयास करेगा कि यहाँ का मध्य प्रदेश की विचारधारा पूरे देश में हावी हो। लेकिन ये गलत है। ये राष्ट्रहित पर सबसे बड़ा आघात है और राष्ट्रीयता के मार्ग में सबसे बड़ी बाधा। तो हमें इस क्षेत्रीयता की भावना से ऊपर उठ के राष्ट्रीयता की भावना की ओर सोचना होगा। आठवां, आठवीं बाधा और वह है पक्षपातपूर्ण दृष्टिकोण। पक्षपातपूर्ण दृष्टिकोण मतलब फेवरेटिज्म। फेवरेटिज्म। न्याय, अन्याय ना सोच करके किसी को फेवर करना, किसी को पक्षपात करना। और ये पक्षपातपूर्ण व्यवहार क्यों होता है? उन्हीं बिंदुओं के कारण जो पहले मैंने बताए हैं। क्षेत्रीयता की यदि भावना मजबूत हो तो आप पक्षपाती करोगे, सांप्रदायिकता विचार रखते हो तो आप पक्षपात करोगे अपने धर्म के लिए, आप अशिक्षित हो तो आप अपने परिवार के बारे में पक्षपात करोगे। उसके अलावा वर्ग, वंश, लिंग, संप्रदाय, इसके आधार पे आप पक्षपात करोगे। और पक्षपात जब करते हैं इसका मतलब ये कि आप न्याय ना करके अन्याय करते हैं। ये बढ़ता हुआ अन्याय समाज के लिए बड़ा खतरनाक है। ये बढ़ता हुआ अन्याय पक्षपाती रवैये के कारण होने वाला जो अन्याय जो है वह आदर्श नागरिक हमें नहीं बना सकता। तो हमें इस पक्षपाती रवैये से बाहर निकलना होगा, पक्षपाती सोच से बाहर निकलना होगा। मेरी जाति सबसे अच्छी, मेरा धर्म सबसे अच्छा, मेरा क्षेत्र सबसे अच्छा, मेरे लोग सबसे अच्छे, मेरा लिंग सबसे अच्छा, मेरा वंश सबसे अच्छा, ऐसी सोच को बड़ा संकुचित सोच कहते हैं। और ऐसी सोच रखने वाले कभी आदर्श नागरिक नहीं बन सकते। तो देश में आदर्श नागरिक बनने में ये बहुत बड़ा कारण है पक्षपातपूर्ण रवैया। और पक्षपातपूर्ण रवैया क्यों है? आर्थिक तंगी के कारण, सांप्रदायिक सोच के कारण, अशिक्षा के कारण। मूल रूप से हम देखें तो ये तीन कारण हैं जो बाकी अन्य कारणों के भी कारण बने हुए हैं। आर्थिक तंगी, अशिक्षा और सांप्रदायिक सोच। जातिवाद, जातिवाद भी तो एक तरह की सांप्रदायिकता ही है। तो पक्षपातपूर्ण दृष्टिकोण, पक्षपातपूर्ण रवैया, प्रवृत्ति आदर्श नागरिक के मार्ग में बहुत बड़ी बाधा है।
बाधाएँ तो और भी बहुत सी हैं, लेकिन मुख्य रूप से जैसा मैंने कहा ये आठ नौ बाधा। एक और बाधा की बात कर लें, वो है कि भाषण और लेखन की स्वतंत्रता का अभाव। इसका अर्थ क्या हुआ कि हम अपने अधिकारों के प्रति सजग नहीं हैं, जागरूक नहीं हैं, और इसलिए हम उसको बयान नहीं कर रहे हैं, उसका उसको उसको आ, बोल नहीं रहे हैं, उस अब को अभिव्यक्ति नहीं दे रहे हैं। तो हमें अपने अधिकारों के प्रति, हमें अपने आ, अपनी स्वतंत्रता के प्रति मुखा मुखर होना होगा। यदि कहीं पर स्वतंत्रता पर चोट पहुंच रही है, यदि शासन के द्वारा किसी तरीके से हमारे अधिकारों का हनन हो रहा है, तो हमें अपने लेखन की स्वतंत्रता, भाषण की स्वतंत्रता के आधार पे जनता को जागरूक करना होगा, सजग करना होगा, ये सुनिश्चित करने के लिए कि हमें जो अधिकार मिले हैं वे किसी भी तरीके से छीने नहीं जा सकते। ये जागरूकता के लिए ज़रूरी है कि स्वतंत्रता रहे, लिखने की स्वतंत्रता, बोलने की स्वतंत्रता। दुर्भाग्य से अशिक्षित समाज, दुर्भाग्य से आ, आदर्श नागरिक के रास्ते में आने वाली बाधाओं के कारण दुर्भाग्य से अधिकतर निर्धन द्वारा निर्धनों द्वारा अपनी ही जीविका के लिए संघर्ष करते रहने के कारण उसके पास समय नहीं है कि वह इन चीज़ों की अभिव्यक्ति दे, इन चीज़ों को बयान करे, इन चीज़ों के प्रति अपनी भावनाएं व्यक्त करे। तो ये तो बातें हुई आदर्श नागरिक के गुण क्या होने चाहिए और उन गुणों में को प्राप्त करने में आने वाली बाधाएं। आदर्श नागरिक के गुण और उन गुणों में के मार्ग में आने वाली बाधाएं।